तो दोस्तों आज मैं आप लोग के लिए कलर से रिलेटेट बहुत ही जादा नौलजवेड वीडियो लेकर आया हैं दोस्तों हम जब ग्लोबल कलर करते हैं या फिर अगर हम लोग ब्लॉंडेर यूज़ करते हैं हाइलाइट्स के लिए या फिर हमें ग्लोबल वी या फिर दोनों को अलग-अलग करना चाहिए और जब ग्लोबल करते हैं और उस पर अगर पुराने कलर्स लगे हुए हैं और फिर से वही कलर चाहिए तो दोनों कलर को हम लोग को मैच किस तर से करना है या फिर आप लोग का जो कलर चेंज करना है ग्लोबल कलर हमने पहले कि उसे अगर change करना है यानि कि warm tone में है उसे cool tone में लाना है तो वो किस तरह से करेंगे दोस्तों आज इस color के session में मैं आप लोग को जितना भी doubt है सारा doubt color से related सब कुछ खतम कर दूगा दोस्तों वीडियो पर लाश तक बनेने ना तभी आप लोग को समझ में आएगा कि जो भी हम डिटेल में आज बात करने वाले हैं वो वीडियो किस चीज के ऊपर बनी हुए है यानि कि color से related कौन से doubt हम clear करने वाले है तो दोस्तों पहली बर अगर चैनल पर विजिट कियो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को like करिए क्योंकि इतना ज़्यादा नौलजबल वीडियो कहीं नहीं मिलेगा दोस्तों कि काफी मेहनत लगती वीडियो बनाने में चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले आप लोग का हम लोग डाउट करेंगे clear कि आप लोग का जो global color है वो virgin hair पर तो आप लोग कर लेते हो लेकिन जब आप लोग करेंगे कि जो हमारा global with highlights है वो एक साथ करना है या फिर हमें अलग-अलग करना है कौन सा बेस्ट रहेगा चलिए स्टार्ट करते हैं बिना आप लोग का टाइम वेस्ट किये तो सबसे पहले तो हम लोग बात करेंगे global color हमें किस तरह से करते हैं मैं आप लोग के इस वाइड किस तरह से करना है देन उसके बाद में हम जो color deposit करते हैं उस color को हमें किस तरह से deposit करना है तो यहां पर देख सकते हो कि हमारे पास तीन टाइप से हैं जो कि हम लोग hair color करते हैं समय यूज करते हैं यह तीनों चीज आपको बहुत ही अच्छी तरीके से पता रहें ना चाहिए तो सबसे पहले हम लोग आते हैं हमारा जो है वो color hairs पर तो यहां पर हम लोग global color जब करते हैं तो समझ लिजे कि जब आप लोग global color कर रहे हो तो global color करते समय आप लोग का जो hair है वो समझ लिजे virgin hair है virgin hair है आप लोग को color चाहिए समय लिजे 5.6 चाहिए या फिर 7.35 चाहिए कोई भी चाहिए आप लोग ने इसे length पर यह आप लोग की length है इस length पर आप लोग ने कर दिया अराम से 30 volume से और आप लोग को एक अच्छा सा result मिल गया लेकिन यहां पर root है root पर आप लोग को यहां पर 20 volume यूज करना चीक है अब यह तो हो गया हमने की virgin hair पर बहुती easy तरीके से global color कर लेते हैं इसका application देखना है तो application आप लोग को मैं दिखा दूँगा आप लोग को जो next video आएगा उसमें आप लोग को बता दूगा कि application किस तरह से करते हैं वहती easy आप लोग को आता ही होगा तो यहां पर होगया फिर से चाहिए तो हम क्या करेंगे अगर हमने फिर से 7.35 पुरा लगा दिया तो हमारा जो यह वाला शिव शेड है यानि जो हमने यह वाला जो color किया है यह बहुत ही ज़ादा आप लोग को vibrance होके दिखेगा यह कम दिखेगा तो क्या करें उसके लिए तो उसके लिए आप लोग को रूट को छोड़के यह हमारा रूट है इस रूट को आप लोग को छोड़ना है और यहां पर आप लोग को लगाना है 30 VOLUM से 30 VOLUM से लगाना है इस पर आप लोग को color अभी नहीं लगाना 30 VOLUM से लगाना है देन जो हमने रूट छोड़ा है इस रूट पर आप लोग को आना है और यहाँ पर आप लोग को यूज करना है 20 VOLUM चिक है यहां पर हमने pouvez 20 VOLUM लग दिया अब इसका जो तर्टिफाइम मिनिट्स वह हम वेट करेंगे देन कलर हैर की हिसाब से आपको चेक करना 35 से 40 मिनिट्स भी हो सकता है चेक किये हमने हमाला कलर आ गया देन उसके बाद में जो हमारे यह हैर से जो पूराने ओल्ड है जिस पर पहले से किया था इस पर आप लोग को पूरा बहुं वाश तो यह हो गया हमारा वज हर पर किस से कलर करना है और आप लोगों कसे इस करना है अब जब हमें एक लाइन को कलर पसंद लहीं आया या फिर उन्हें पूराना है करना है यहां पर आप लोग को करना है बीच वाश यहां दोस्तों बीच वाश करना है जिसे आप लोग क्लीनजिंग भी बोलते हैं तो अगर color change करना है तो वो आप लोगो करना ही पड़ेगा क्योंकि इसका जो red tone है ये red tone पर अगर आप लोग सोचोगे कि अगर समझ लिजए आप लोग के client को 7.3 चाहिए और हम इसे directly लगा दे बालो में तो आप लोग समझ जाएगी color proper तरीके से नहीं आएगा इसमें red वाला जो है थोड़ा सा reflection आप लोग का tone दिखाई देगा तो वो tone दिखाई न दे इसके लिए आप लोग को cleansing करना पड़े है cleansing के लिए आप लोग क्या क्या यूज करोगे यहाँ पर आप लोग cleansing के लिए यूज करोगे सबसे पहले ब्लांडर यूज करोगे 50 ग्राम देन उसके बाद में यहाँ पर आप लोग शैंपो लोगे 30 ग्राम देन उसके बाद में यहाँ पर आप लोग ब्लांडर और शैंपो के बाद आप लोग को यहाँ पर लेना है warm water यहां दोस्तों थोड़ा सा गुनगुना पानी लेना है आ तो यहां पर आप लोग को डेवलेपर लेना है 20 वॉल्यूम हंड्रेट ग्राम और इससे आप लोग को अच्छी तरह की से मिक्स करना है इसका मिक्सिंग रेश्यो समय लिजी हो गया वन इस्टू वन यानि जितना यह तीनों चीज बनाए उतना ही आप लोगो डेवलेपर ले देन उसके बाद में आप लोग देखोगे कि आप लोग का जो कलर है समझे लिजे कि अगर 5 नंबर का शेड है तो वो 6 लेवल तक जब आएगा यानि कि जब आप लोग देखोगी औरेंज टून उसमें आने लगेगा तब आप लोग को उसे रेट टोन कट हो जाए तब आप लोग ने देख लिया और यहां पर आप लोग ने यह भी देख लिया कि कलर पसंद नहीं कलर चेंज करना है तो किस तरह से कलर चेंज करेंगे अब यहां पर आप लोग को सेकेंड वाला जो हमारा है कि हमें कलर डिपॉजिट किस तरह से करना है तो कलर डिपॉजिट मे कि आप लोग को देखने वली बात है कि ऍझाय के यह सिचुcking आप लोग का डीपैंडेंड करता है सुमझ लीजिए ऑसे अप लोग के स्टोन चाहिए और हलका सा चाहिए यानि कि 6 लेवल तक भी आ गया 5 लेवल 6 लेवल तक भी आ गया तो भी बहुत है और उनका जो हाइलाइट से वो गोल्ड में चाहिए तब आप लोग यहां पर क्या करोगे आप लोग अच्छी तरीकी से यहां पर ब्लांडर से 20 VOLUM से प्रिलाइट करोगे देन उसके बाद में आप लोग इसे वाश करोगे बाद हेर्स को फूरा ड्राइ करोगे और यहां पर आप लोग को तौद यहां पर प्राउन वाला टोन देतेगा अब यहां हो गए आप लोग ने ड्राय हैर से क्या किया आप लोग ने ग्लोबल भी कर लिया आप लोग का बज़ गया लेकिन यह आप लोग को हर जगा नहीं करना है अगर आपके पास कोई क्लाइंट आती है जिनका है अब उन्हें चाहिए ग् 6.6 चाहिए या फिर 7.4 चाहिए जब ऐसे ज़िए और पलस उनको उसके साथ में गोलड हाइलेट भी चाहिए नहीं को नहीं पर आप लोग को गोल्ड हाइलेटald में अगर आप लोग में हाइलेटC aga ल होगा तो यहां पर क्या होगा ओगा हाइलैट्स वाले कलर है वो गोल्ड आप लोग का नहीं आएगा यहां पर आप लोग के हैर्स पर कलर आ जाएगा यहां पर आप लोग क्या करना है यहां पर आप लोग को निकालते हुए पहले हाइलैट्स लगा लेना है देन जो बाकी के बीच के जो हैर्स बचेंगे यहां पर आप लोग को ग्लोबल कलर करना है यहां दोस्तों यहां पर आप लोग को ग्लोबल कलर करना है यानि कि आप लोग ने फॉइलिंग लगा लिया फॉइलिंग लगाने के बाद में जो बाकी के बीच-बीच के जो हैर्स बचेंगे उस बीच-बीच के हैर्स को जो भी हमारे क ग्लोबल कलर जो उनका डिजायर शेड है उस शेड पर आप लोग को ग्लोबल कलर लगाना है यानि कि आप लोग यहां पर दो कलर यूज करना है यहां पर आप लोग को करना है यहां पर आप लोग चाहो जो भी आप लोग कलर यूज कर सकते हो तो मैं यूज करूंगा 8.31 और वेट हेर में 20 वोल्यम से डिपोजिट इसलिए आप लोगों करना है क्योंकि हमने ग्लोबल कलर तो यूज कर लिया हमें कि बाहर जो हमने हेर छोड़े उसमें कोई भी ब्राउने स्टोन या फिर कोई भी रिफ्लेक्शन नहीं चाहिए और हमें यहाँ पर हमने कलर भी कर लिया की हमें कलर डिपोजिट करना है लेकिन हमने हाइलाइट्स किया बालो में अच्छे तरह किसे पूरा हाइलाइट्स कर लिया और हमारे क्लाइन को जो हाइलाइट्स है वही स्रिफ चाहिए गोल्ड में ठीक है गोल्ड में उनको हाइलाइट्स चाहिए लेकिन उनके जो बाकी के हैस पर फॉइलिंग कर दिया तो उन्हें बिल्कुल भी जो भी टींच ब्राउन वगरा हम लोग जो ने यहां पर दिया था उनको नहीं चाहिए तो उसके लिए आप लोग क्या करोगे उसके लिए आप लोग को यहां पर वेट हेर्स में ही आप लोग को कलर डिपोजिट कर यहां पर आप लोग वेट हैर्स पर कर सकते हो तो उससे क्या होगा कि जो बाकी के हैर्स है उस पर आप लोगा जो कलर है जो भी टीन्च है वो नहीं आएगा और अगर क्लाइंट का हैर्स समझ लीजिए कि क्लाइंट जो हमारी वह आई है उनके हैर्स में अल्रड़्टी हैं शुलये अगर आपके जो हैर्स से बाकिक है उनके बिल्कुल भी il क sina है उनए सीस हाह वी अछी तरीक़े से अगर करना है deposit करना तो क्या करोगे तो आप लोग को dry hairs पर अगर करना है तो उसके लिए आप लोग लोगे डिया लाइट्स का एक शेड आता है डिया लाइट्स का आप लोग शेड यूज कर सकते लाइएल का जो की बिल्कूल भी लिफ्ट नहीं देता है इसको और इसे आप लोग अच्छी तरीके से टुइंटी वॉल्म से आप लोग ब्रॉंडर वाले जो हैर से जिस पर डि करते हैं कितने अगर प्लस खत पर हमें और इसे तरीक से व्हाले लेकिलिए और याणि अच्छी तरीक वॉस्ट कर सकते हैं यानि आप लोग लोगा है शेक्नीब ज्रय करें अगर क्लाइट ने दूसरे टाइप्स का कलर कोई च्वाइस किलीए और गॉल्ड वाला हाईलैट्स darn है तब आप लोग को यहाँ पर सब्सक्राइब से उस थर्द नंमर पर हम लोगे खाली डिपोजिट किया है करने वहां पर हमें खाली यहां हमने श्रीफ यहाँ पर यूज़ के है डिपोजिट के लिए तो ग्लोबल प्लस हाइलाइट के लिए हमें यहाँ पर दो टाइप के टेक्निक देखने मिले तो आयोग कि आप लोगो पूरा अची तरीकी से पूरा डिटेल में समझ में आ गया होगा कि किस तरह से आप लोग को highlight кtonner के लिए और अगर हमें colors नहीं चांगे global hair color के लिए हली हमें highlights पर ही deposit करना है तो हम wetCloud Hair पर अगर layer deposit करें देन अगर dry hair पर फिर से करना है करना है तो हम यहाँ पर definement पूरा कुछ clear हो गया होगा अगर फिर भी कोई extra है तो कमेंटव जरूर करना है तो डोस्तों कैसा लागा आप लोग को global प्लस global विथ हाईलाइटे चल्स क полож को किस तरहसे टिपोजिट करना है और देन उसके बाद में आप लोग किसी और ब्रांट से किस किस सरे से चेंज कर सकते हो और हमारा जो ग्लोबल कलर है उस कलर को रिफ्रेश यानि की पूरा कलर को किस सरे से मर्ज कर सकते हो सारा कुछ दोस्तों हमने यहाँ पर डिटेल में बात कर ली डाउट रहेगा तो कमेंट ज़रू करना या फिर मेरा इंस्टाग्राम आईडिय है हम वहाँ पर टेकनिक सीखेंगे किस तरह से हमें टेकनिक करना है आईलेट के बारे में देखेंगे और आप लोग कलर से रिलिट है और क्या सीखने चाते हो मुझे कमेंट ज़रूर करना चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में इसी तरह के नए नए वीडियो आते रहेंगे आप लोग भी अपना प्यार इसी तरह बनाए रखिए यहां तक आच चुकिए वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर लाइक करना मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई बाई टेक केर